Hello, how to find buyer video series में आपका स्वागत है। यहाँ पे वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैं exhibition एंड Tradeshow से कैसे Buyer फाइंड करता हूँ। तो ये ट्रिक का यूज करके आप भी जो है आपकी Product के Buyer फाइंड कर सकते हो। Export के अंदर सबसे इजीएस्ट काम हो तो वो है Buyer फाइंड करना, Buyer का लिस्ट निकालना। यस, आप exhibition में या Tradeshow में जाते हो, आपको वहां पे Buyer सामने से मिलेगा, आपको वहां पे टारगेट मार्केट का पूरा लिस्ट मिलेगा। मतलब यहाँ पे Buyer तो बहुत मिलते हैं, बट मेन इंपॉर्टेंट होता है उसे कन्विंस करना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब भी हमें exhibition में से Buyer फाइंड करना है तो यहाँ पे दो वे मेन है, मैं भी ये दो वेज का यूज करता हूँ। एक होता है यहाँ पे अपना स्टॉल रखना है, जो भी exhibition होता है, जैसे कि गारमेंट का exhibition हो रहा है, फूड का exhibition हो रहा है, जैसे गल्फ फूड दुबई, तो ये फूड का exhibition है, तो आप फूड Export करना चाहते हो तो उसके अंदर अपना स्टॉल लगा सकते हो। एंड यहाँ पे आफ्टर कोरोना यहाँ पे और एक अच्छी बात हुई है, कोरोना के अंदर सब बंद हो गया था तो उसके बाद वर्चुअल exhibitions भी स्टार्ट हुए थे, तो मैंने उसमें भी पार्टिसिपेट किया था। तो यहाँ पे सबसे बढ़िया रास्ता जो है Buyer फाइंड करने का वो है exhibition के अंदर अपना स्टॉल लगाना। अब आप यहाँ पे नए हो तो आपको क्वेरी रहेगी कि सर क्या exhibition में स्टॉल लगाने से Buyer मिलते हैं? हंड्रेड परसेंट जो है Buyer मिलते हैं, बट आपका एक्सपीरियंस, आपका एक्सपर्टाइज, आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, तब जो है exhibition में यहाँ पे Buyer मिलते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बात बताता हूँ, अगर exhibition में Buyer नहीं मिलते तो इतने बड़े-बड़े जो exhibition होते हैं उसके अंदर फीस भी आप देखो two lakh rupees, five lakh rupees, ten lakh rupees तक का स्टॉल का चार्जेस होता है। तो लोग जो यहाँ पे इतना सारा पैसा देके उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो यहाँ पे जो है exhibition में Buyer मिलते हैं। एंड यहाँ पे सबसे अच्छी बात आप देखिए, अपने स्टॉल पे आपको खड़ा रहना है, Buyer खुद जो है चल के आपके स्टॉल पे आएगा, बोले मुझे फूड Product चाहिए, ये मुझे गारमेंट चाहिए, ये मशीनरी मुझे चाहिए। तो यहाँ पे आपको जो है अपने स्टॉल पे खड़े रहना है। नेक्स्ट आपका एक क्वेश्चन यहाँ पे होगा कि सर exhibition जो है वो महंगा रहता है, तो उसमें पार्टिसिपेशन फीस जो है वो महंगी रहती है, तो स्टार्टिंग लेवल पे हम अफोर्ड नहीं कर सकते। मुझे पता है क्योंकि मैंने भी Export import जीरो से शुरू किया था। जब मैंने Export import स्टार्ट किया तो मेरे पास भी बजट नहीं था, तो मैं भी इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाता था। तो ये प्रैक्टिकल चीज है। इससे भी सस्ता रास्ता कौन सा है जहां पे हम Buyer फाइंड कर सकते हैं? तो टारगेट मार्केट के exhibition को विजिट करना है। विजिट करने में जो एक्सपेंस आएगा वो सिक्सटी थाउजेंड टू वन लाख का आएगा। तो कम एक्सपेंस में आप विदेश में जा सकते हो एंड आपकी Product के Buyer फाइंड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये भी कर रहा हूँ कि भाई exhibition में स्टॉल लगाना क्या होता है, थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है और सारी चीजें रहती है। तो सबसे बढ़िया रास्ता होता है उसको विजिट करो। मैं खुद तो विजिट करने जाता हूँ, बट हमारे जो स्टूडेंट है, हमारी ट्रेनिंग में जो स्टूडेंट आते हैं उसको भी मेरे साथ में प्रैक्टिकली विजिट करवाने ले जाता हूँ एंड वहां पे Buyer फाइंड करते हैं। यस, विजिट करने से भी जो है आपको Buyer मिलेंगे। अब यहाँ पे दो Buyer है आपके लिए, एक तो स्टॉल वाला जो स्टॉल लगा के बैठा है वो भी आपका Buyer हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे कोई बंदा जो है वो राइस मिल का स्टॉल लगा के बैठा है और आप बैग बनाते हो, तो राइस मिल को बैग लगता है कि नहीं लगता है? कोई बंदा ऐसा है जो कन्फेक्शनरी बेच रहा है, चॉकलेट बेच रहा है, तो चॉकलेट बनाने में शुगर लगता है कि नहीं लगता है? तो आप शुगर के एक्सपोर्टर हो तो चॉकलेट का जो स्टॉल लगा के बैठा है वो बंदा आपका क्या है, Buyer है। आप उसे अप्रोच कर सकते हो, आमने सामने अप्रोच कर सकते हो और आपकी डील को डन कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है स्टॉल वाला है वो भी आपका Buyer है, एंड दूसरे जो विजिटर है तो वो भी आपके Buyer है, तो उससे भी आप अप्रोच कर सकते हो, वो भी फेस टू फेस। तो यहाँ पे दोनों तरीके का यूज करके मैं Export में Buyer फाइंड करता हूँ। यहाँ पे क्या है, हमें यहाँ पे इकोनॉमिकल देखना पड़ेगा कि किसमें कम खर्चा होगा और ज्यादा बेनिफिट होगा। बीइंग अ गुजराती बिजनेसमैन कि कोई भी मैं काम करता हूँ तो प्रॉफिट में यहाँ पे पहले देखता हूँ, चाहे मेरा हो या हमारे स्टूडेंट का हो। देखिए आपका भी काम होना चाहिए, फिजिबिलिटी, यहाँ पे बड़ी बड़ी बातें बहुत होती है, मेन होता है कि काम होना चाहिए, हमको ऑर्डर आना चाहिए, डॉलर में पैसा आना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। हमारी ट्रेनिंग में भी मैं सिखाता हूं कि भाई स्टूडेंट कैसे सक्सेसफुल एक्सपोर्टर हो सकता है, उसका काम कैसे हो सकता है, उसके पास कम बजट है तो वो कैसे काम कर सकता है, क्योंकि मैंने भी जीरो से शुरू किया, कितना टाइम लगेगा ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नई लोगों को पता ही नहीं होता कितना टाइम लगेगा, क्या लगेगा। तो यहाँ पे बिजनेस जब भी करना है ना तो माइक्रो प्लानिंग नहीं करना है, मैक्रो प्लानिंग करना है। माइक्रो जो प्लानिंग करते हैं ना वो वहीं रह जाते हैं, तो मैक्रो प्लानिंग करना है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिकली Export import सीखना चाहते हो तो हमारा जो ट्रेनिंग रहता है उसे आप ज्वाइन कर सकते हो, यानी गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस कैसे करना है वो सीख सकते हो। तो यहाँ पे Exhibition से बाहर हमको मिलेंगे। इसमें दो तरीके मैंने मेन बताए कि वो अपना स्टॉल रखेंगे, आप भी बिलीव करते हो कि स्टॉल रखेंगे सर तो, तो फिर सामने से आएगा, और दूसरा है अगर इतना बजट नहीं है तो टारगेट मार्केट का Exhibition विजिट भी कर सकते हो, जिसमें वो स्टॉल वाला भी आपका Buyer है और जो लेने आया है, जो लोग विजिटर है वो भी आपके Buyer हो गए। तो यहाँ पे आप देखिए Buyer यहाँ पे अवेलेबल है, वो टेंशन नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको Exhibition का फुटेज दिखाता हूँ, वीडियो दिखाता हूँ, तो आप स्टॉल वगैरह देख सकते हो, कितने लोग वहां पे है वो भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे Export import के अंदर Buyer फाइंड करना बहुत ही आसान है, Export करना भी बहुत ही आसान है, बट मेन इंपॉर्टेंट चीज है Buyer को कन्विंस करना। तो यहाँ पे अपनी Buyer कन्विंसिंग स्किल को डेवलप कीजिए एंड सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बनिए। Best of luck, thank you. क्या आप सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं? राइट बिजनेस मेंटर को फाइंड कर रहे हो जो आपको स्टेप बाय स्टेप आपका बिजनेस स्टार्ट करने में हेल्प करे? Then join our export import practical training and learn from exporter and international export import trainer mister Paresh Solanki. Training को ज्वाइन करने के लिए हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और visit www.onlineexim.com. For more detail, you can contact us on this number. Let's go global together. Join now.